लगातार 38 दिन से चल रहा आज जो साहिक पुलीश का धरना है वो शमापत हो गया है सरकार के प्रतिनीर के रूप में मांडर के विधायक बंधुतिर्की यहां आए और उन्होंने भी अपना बात रखा जिसके बाद एक सहमती बनी साहिक पुलीश और सरकार के ही कुछ वर्य अधिकारियों के बीच में जिसके बाद नौशाद आलम और मांडर से विधायक बंधुतिर्की ने साहिक पुलीश के जवानों को एक पत्र सोपा जिसके बाद अंतह यह जो धरना है आज शमाप्त हो गया है जिसके बाद यहां से जो साहिक पुलीश के जवान है अपने अपने जिले अपने अपने घर की और प्रस्थान करेंगे धन्यवाद मैं सचिन जहरकनी उजिनाईन के लिए